क्या आपके फेस पे भी पिंपल हो गए हैं मेरी तरह और आप सोच रहे हो कि उसको मेकअप से कैसे कवर किया जाए और आप मेकअप कैसे करो कि वो ज़्यादा समझ में भी नहीं आए? तो नमस्ते everyone, I am Supriya and welcome back to my channel. Guys, आज मैं आपको सिखाऊंगी Stepbystep ये makeup tutorial एंड आपको मैं बताऊंगी कि आपको किस तरीके से मेकअप करना है अगर आपके फेस पे पिंपल हो गए हैं तो। मेरे फेस पे पिंपल हो गया तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को बताया जाए कि किस तरीके से आप इनको कवर कर सकते हो एंड इस पे आप मेकअप कर सकते हो। ठीक है, स्टार्ट करेंगे हम स्किन केयर से, जो कि मैंने ऑलरेडी कर लिया है, आपको भी स्किन केयर कर लेना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम आई मेकअप करेंगे। तो आई मेकअप के लिए सबसे पहले मैं आईब्रो फिल करती हूँ एंड मैं यूज़ कर रही हूँ मिस क्लेयर का आईब्रो पेंसिल ब्राउन शेड में। अगर आप बिगनर्स हो ना तो मैं आपको यही बोलूँगी कि आप ब्राउन शेड का कोई भी आईब्रो पेंसिल ले लो। अगर आप अफोर्डेबल प्राइस में कोई ढूंढ रहे हो तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। इसका प्राइस है जस्ट ओनली नाइन्टी रुपीज़ एंड आपको ईजिली ये नायका या पर्पल पे कहीं पे भी मिल जाएगा। मैंने इसके ही ब्रश से कोम कर लिया है आईब्रो को। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ मार्स का ये liquid concealer in the shade zero three warm sand, warm sand ऐसा कुछ इसका शेड नेम है, ज़ीरो थ्री इसका शेड नंबर है। इसको इस तरीके से अपने आईलिड पे अप्लाई करके एंड मिनी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ। आप चाहो तो ब्रश का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम कंसीलर को सेट करेंगे एंड उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का flawless finishing loose powder shade is Q. ये थोड़ा सा वार्मिश टाइप पे लूज़ पाउडर है, स्किन टोन से मेरे मैच करता है, बहुत अच्छा है। मैंने कंसीलर को अच्छे से सेट कर लिया है ताकि उसमें कोई क्रीज ना पड़े। मैं यहाँ पे एस एफ आर का colour eye shadow palette use कर रही हूँ इन द शेड ज़ीरो टू। इसमें से मैंने ये ब्राउन शेड एंड ये लाइट वाला शेड, दो शेड ही चूज़ किया मैंने आज के आई मेकअप के लिए। बहुत ईजी आई मेकअप है, बस ध्यान से देखिए एंड एक बार आप प्रैक्टिस कीजिए, आपको ये आ जाएगा। क्रीज पे मैंने इस तरीके से क्रीज लाइन पे ब्राउन शेड को अप्लाई किया है एंड उसको ही अच्छे तरीके से मैं ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करते करते उसके एजेस को भी मैंने ब्लेंड कर दिया है, जिससे उसका वो शेड थोड़ा सा ट्रांजिशन टाइप आ गया, तो मुझे अलग से कोई ट्रांजिशन शेड भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। उसके बाद मैंने अगेन उसी मार्स के कंसीलर से कट क्रीज ड्रॉ किया है, फुल कट क्रीज में कर रही हूँ इस तरीके से। और कहीं ना कहीं अगर आप बिगिनर्स हो ना तो आपको हाफ कट क्रीज से ईजी पड़ेगा फुल कट क्रीज, क्योंकि हाफ कट क्रीज में क्या होता है कि आपको देखना होता है कि वो सेम हो, उसकी एजेस अच्छे से ब्लेंडेबल दिखे, बहुत सारी झंझटें होती हैं, बहुत सारे स्टेप्स होते हैं। बट इसमें कुछ नहीं करना है, फुल कट क्रीज ड्रॉ कीजिए, उसको सेट कीजिए एंड दैट्स इट। तो मैंने वहाँ पे लाइट शेड यूज़ किया था उस कट क्रीज में एंड उसके बाद मैं ये यहाँ पे मैं बायोटिक का ब्लैक आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ एंड आज मैं थिक विंग आईलाइनर क्रिएट कर रही हूँ। आप चाहो तो स्मच आईलाइनर भी ट्राई कर सकते हो। मुझे बाद में समझ में आया कि नहीं, मुझे थोड़ा स्मच रखना चाहिए था, ट्राई करना चाहिए था, बट कोई बात नहीं, आप ट्राई कर लेना आप चाहो तो, नहीं तो विंग भी सही लगेगा।
उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये डाजलर का प्राइमर। अच्छे तरीके से मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ पूरे फेस पे। प्राइमर अप्लाई करने से आपका फाउंडेशन ऑक्सीडाइज भी नहीं होता है और आपके पोर्स में फाउंडेशन नहीं जाते हैं, जिससे आपको पिंपल्स नहीं होते और भी ज़्यादा। ऐसा बोलते हैं ना लोग कि मेकअप करने के बाद तो और ज़्यादा पिंपल हो जाता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप अपना फेस अच्छे से क्लीन कर लोगे मेकअप के बाद, मतलब मेकअप रिमूव करते समय, तो आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम नहीं होगी मेकअप से। अब मैं यहाँ पे एन वाई बे का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ सीरीज ज़ीरो फाइव एंड ये मेरे स्किन टोन से एग्जैक्टली मैच करता है, तो मैं इसको यूज़ कर रही हूँ अपने डार्क सर्कल एंड पिंपल्स के स्पॉट्स को हाइड करने के लिए, रेडनेस को हाइड करने के लिए। अगर आप बिगनर्स हो तो आप इस तरीके से कंसीलर से हाइड कर सकते हो जो कि आपके स्किन टोन से मैच हो, या तो फिर वन टू टू से डार्क हो, उससे भी आप अपने पिंपल्स के स्पॉट्स को, मार्क्स को एंड अंडर आइज के डार्क सर्कल को, कहीं भी आपके स्किन पे डार्कनेस है तो आप उसको इस तरीके से हाइड कर सकते हो। अ, अगर आप बिगनर्स हो तो कलर करेक्टर तो अवॉइड ही करना, because orange colour corrector या फिर कोई सा भी कलर करेक्टर, अ, उसको अप्लाई करके ब्लेंड करो, उसके बाद उसको फिर हाइड करो, थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, स्टेप्स बढ़ जाएंगे। तो उससे अच्छा है कि आप इस तरीके से कंसीलर से ही उसको हाइड कर लो। कंसीलर आपको उतना ही ब्लेंड करना है जितनी ज़रूरत है, एकदम गायब ही मत कर देना ब्लेंड करके कि उसका नामो निशान ना दिखे आपके फेस पे। फिर आप मत बोलना कि यार मैंने कंसीलर अप्लाई किया था फिर भी हमारा डार्क सर्कल या फिर पिंपल्स के स्पॉट्स हाइड नहीं, हाइड नहीं होते। तो नहीं होते इसका मतलब है कि आपने बहुत ज़्यादा ब्लेंड कर दिया है। एकदम ब्लेंड मत कर देना, थोड़ा सा वहाँ पे रहे। फाउंडेशन मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का super stay foundation in the shade 128 warm and ये थोड़ा सा मेरे स्किन टोन से लाइट है तो मैं इसमें स्विस ब्यूटी का ये फाउंडेशन मिक्स करती हूँ, शेड इज़ ज़ीरो नाइन। ये डार्क है तो मैं किसी भी फाउंडेशन में इसको मिक्स कर देती हूँ जो मेरे फाउंडेशन लाइट होते हैं उनमें, तो वो मेरे स्किन टोन से, अ, लाइक मैच हो जाते हैं। मैं इसी तरीके से अपने फाउंडेशन को अप्लाई करती हूँ। गाइस मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, पहले मैं यूज़ कर लेती थी थोड़ा बहुत लाइट फाउंडेशन, बट अब पता नहीं क्यों मुझे अच्छा नहीं लगता है, तो मैं इसी तरीके से अपने शेड को करेक्ट करती हूँ। अब पहले के हैं तो क्या मैं इनको फेंकूँगी? नहीं, हम इसको करेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं, है ना। हैक किस दिन काम आएंगे हमारे। तो मैंने यहाँ पे फाउंडेशन ब्लेंड किया, आप देख सकते हो इसकी फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है, बहुत अच्छी फिनिश आई थी। और मैंने बताया आपको कि फाउंडेशन को टैप टैप करके ब्लेंड करना है, इस तरीके से घिसना रगड़ना नहीं है, उससे आपका कंसीलर हट सकता है, जो भी नीचे आपने लेयरिंग की है प्राइमर की और कंसीलर की, वो सब हट जाएगा। नेक पे भी आपको अच्छे तरीके से फाउंडेशन अप्लाई करके ब्लेंड कर देना है, नहीं तो आपका फाउंडेशन, अ, की वजह से फेस कुछ और दिखेगा और नेक का शेड कुछ और दिखेगा। वही अगेन मार्स का कंसीलर मैं यूज़ कर रही हूँ, हाईलाइट कंसीलर, अच्छे से अप्लाई करके इसको ब्लेंड कर दिया है। आप चाहो तो, अ, कोई सा भी कंसीलर या फाउंडेशन यूज़ करना, मैंने यहाँ पे बताया जो मैं यूज़ कर रही हूँ, वैसे भी ये हैं भी बहुत अच्छे, ठीक है। कंसीलर तो बहुत अफोर्डेबल है एंड इसका कवरेज, इसका मतलब फिनिश देख सकते हो आप। मैंने इसका रिव्यू भी शेयर किया है आप लोग के साथ, मुझे ये बहुत पसंद आया, काफ़ी अफोर्डेबल है यार। I think, uh, वन हंड्रेड समथिंग का था, टू हंड्रेड के अंदर का ही था ये, ठीक। उसके बाद मैं पूरे मेकअप को सेट कर रही हूँ लूज़ पाउडर की हेल्प से। अगेन वही लूज़ पाउडर मैंने यूज़ किया है ब्लू हेवन का, बट सबसे पहले मैं अपने अंडर आइज़ को सेट करती हूँ बिकॉज़ वहाँ पे मुझे बहुत जल्दी क्रीज पड़ जाते हैं, तो अच्छे से सेट करती हूँ, सॉरी ब्लेंड करती हूँ क्रीजेस को, उसके बाद मैं सेट करती हूँ। एंड नेक पे भी आप पाउडर अप्लाई कर लेना क्योंकि हमने वहाँ पे भी क्रीम मतलब फाउंडेशन यूज़ किया। मतलब जहाँ भी आप क्रीम और लिक्विड प्रोडक्ट यूज़ करोगे आपको उसे सेट करना पड़ेगा पाउडर के हेल्प से या फिर पाउडर प्रोडक्ट के हेल्प से, ताकि वो ट्रांसफ़र ना हो, अच्छे से सेट हो जाए। स्विस ब्यूटी का अल्ट्रा ब्लश पैलेट यूज़ कर रही हूँ in the shade zero three and इसमें से मैंने एक कॉन्टोर शेड से अच्छे से कॉन्टोर किया है फेस पे एंड आप देखना कितना ज़्यादा डिफरेंस नज़र आएगा आपको। आप देखो जिधर मैंने कॉन्टोर किया उधर के फेस का अच्छे से स्ट्रक्चर समझ में आ रहा है कि हाँ मेरा फेस शेप कैसा है, और जिधर नहीं किया है वो एकदम वाइट वाइट सा लग रहा है, है ना। तो आप भी कॉन्टोर करना स्टार्ट करो। मैंने देखा है बहुत सारे लोग कॉन्टोर स्किप करते हैं, बट गाइस प्लीज़ स्किप मत क्या करो। ब्लश मैं यूज़ कर रही हूँ ये वाला और बहुत ज़्यादा मैंने ले लिया था एंड ये वैसे भी बहुत पिगमेंटेड है, तो मैंने अच्छे से डस्ट ऑफ किया एंड देन अप्लाई किया। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये ब्लू हेवन का डुई फिनिश वाला आई थिंक है ये मेकअप फिक्सर। बहुत दिन हो गए थे मैंने इनको यूज़ नहीं किया था इसको एंड ये थोड़ा सा ही रह गया था। मैंने इसको अच्छे से अप्लाई किया एंड इसको ड्राई होने दिया। मेकअप फिक्सर या फिर सेटिंग स्प्रे अप्लाई कीजिए तो उसको ड्राई होने का टाइम दीजिए। आप क्या करते हो कि उसको झटपट छोड़, सोचते हो कि छोड़ो अब लगा लिया, अब उसके आगे का करते हैं, नहीं, उसको ड्राई होने दो, पहले सेट करने दो अपनी मेकअप को। अब मैं यहाँ पे मार्स का ये हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ in the shade zero one gold and मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपके फेस पे पिंपल है ना तो आप इस तरीके से फ़ैन ब्रश से मत अप्लाई करना कभी भी हाइलाइटर, क्योंकि अगर हाइलाइटर आपके पिंपल्स पे लग जाती है तो वो और भी ज़्यादा उभर के दिखने लगते हैं। आपको एक छोटे से ब्रश की हेल्प से अप्लाई करना है जिससे कि आपके उसी एरिया में अप्लाई हो हाइलाइटर जहाँ पे आपके फेस पे पिंपल ना हो, उस एरिया में पिंपल नहीं होने चाहिए। जैसे कि मुझे यहाँ पे पिंपल था तो मैंने उसको पहले कवर किया दूसरे हाथ से, उसके बाद में अप्लाई करी हूँ हाइलाइटर ताकि वहाँ पे गलती से भी हाइलाइटर ना लग जाए। अगर वहाँ पे हाइलाइटर लगा तो वो मेरा पिंपल और भी ज़्यादा उभर के दिखेगा। आपको वहाँ पे अवॉइड करना है हाइलाइटर अप्लाई करना। या तो आप हाइलाइटर अप्लाई ही मत करो, नहीं तो मेरी तरह हाइलाइटर लवर हो जिसको बिना हाइलाइटर के मेकअप कंप्लीट ही नहीं लगता, तो आपको इसी तरीके से अप्लाई करना पड़ेगा। उसके बाद में मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का काजल अप्लाई किया है अपनी वाटर लाइन में, upper water line and lower water line दोनों में, upper and lower water line, yes ऐसे बोलते हैं। <laughs> उसके बाद मैंने उसको स्मच किया, थोड़ा सा सेट किया ताकि वो स्मच ना हो, उसके बाद लेसेस को कर्ल किया एंड मस्कारा यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का। अच्छे तरीके से मैंने इसको अप्लाई किया है। ये मस्कारा वाटर प्रूफ नहीं है गाइस, तो मतलब मैं नहीं बोलूँगी आपको लेने को, मतलब ऐसे ठीक है बट वाटर प्रूफ नहीं है, बाकी सब ठीक है, वाटर प्रूफ नहीं है। तो ये मत सोचना कि लगा के रो लूँ, रोगे तो फिर आप सोचो कैसे दिखोगे, है ना। उसके बाद में मैंने यहाँ पे मिस क्लेयर का लिप लाइनर यूज़ किया है इन द शेड 47 एंड ये मरून काइंड ऑफ शेड है। इसको मैंने अप्लाई किया है अच्छे तरीके से, लिप्स को अच्छे से ड्रॉ किया है मैंने, ओवरलाइन नहीं किया है, नॉर्मल जैसे मेरे लिप्स है उसी तरीके से। एंड then मैंने ब्लू हेवन का hyper stay light weight liquid lipstick use किया है इन दी शेड ज़ीरो थ्री। ये लिपस्टिक भाई साहब इतनी अच्छी है ना, इतनी लाइट वेट है लिपस्टिक ये कि मैं क्या ही बताऊँ। मेरे पास इसके टोटल सिक्स शेड हैं डिफरेंट डिफरेंट एंड मुझे सारे ही पसंद है। एंड लुक हो गया हमारा कंप्लीट। आपको ये लुक कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको ये लुक थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा, ये वीडियो अच्छी लगी होगी, सो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। एंड मेरे चैनल पे न्यू है, पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, so please guys support me, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा बिकॉज मैं एवरी डे आप लोगों के लिए न्यू न्यू वीडियोज़ लाते रहती हूँ। एंड मुझे इंस्टा पे फॉलो करना मत भूलना प्लीज़। इंस्टाग्राम हैंडल है Supriya नाइनटी सिक्सटी टेन, मैं वहाँ पे हमेशा एक्टिव रहती हूँ, तो वहाँ पे मुझे जल्दी से फॉलो कर लीजिए। एंड ये लुक कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगर कोई अभी भी क्वेश्चन है आपके दिमाग में या फिर कोई प्रोडक्ट के बारे में या फिर कुछ भी आपको पूछना है या नेक्स्ट वीडियो में कौन सा बनाऊँ ये आपको बोलना है, तो प्लीज़ बस कमेंट कर देना। मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ कि आप लोग कब कमेंट करोगे मेरे लिए, मेरे वीडियोज़ के लिए। सो प्लीज़ जल्दी से कमेंट कर देना। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Bye, I love you all.